घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हल्दी वाला दूध किस समय पीना चाहिए और किस तरीके से इसको बनाना चाहिए ताकि इसके आपको दो गुने फायदे मिलें। दोस्तों, अक्सर आपने घर में बड़ों को ये कहते सुना होगा कि हल्दी वाला दूध पीने से ढेर सारे फायदे होते हैं। दोस्तों, ये बिल्कुल सच है। हल्दी वाला दूध पीने के कई बड़े फायदे हैं, लेकिन अगर आप इसे रात में सोने से पहले पीते हैं तो दोस्तों आपकी बॉडी को इतना फायदा होगा कि आप इसे अपने रूटीन में शामिल कर लेंगे और इसे पीना लाइफ में कभी भी मिस नहीं करेंगे। हल्दी दूध खांसी जुकाम तो ठीक करता ही है, ये बुखार में भी आपको आराम देने का काम करता है। शरीर के किसी हिस्से में दर्द को कम करने के लिए भी हल्दी वाला दूध बड़ा फायदेमंद होता है। साथ ही इसके सेवन से पेट बिल्कुल साफ रहता है, कब्ज खत्म हो जाती है, एसिडिटी, गैस, अफारा, बदहजमी, ये सारी समस्याएं आपको कभी भी लाइफ में परेशान नहीं करेंगी। आप इसका सेवन सुबह भी कर सकते हैं, लेकिन रात में इसके सेवन से आपको दो गुना फायदा मिलता है। ऐसा क्यों, आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो के जरिए। रात में हल्दी वाला दूध पीने से आपकी बॉडी को कमाल के पांच बड़े फायदे मिलते हैं जो आपको और आपके परिवार को हेल्दी लाइफ देने में मदद करेंगे, बीमारियों से दूर रखेंगे और आपकी उम्र को बढ़ाएंगे। इससे पहले आपको बता दें कि हल्दी का दूध रात में किस टाइम पीने से आपको इसका सबसे ज्यादा फायदा होगा। कोशिश करें कि सोने के कम से कम एक घंटा पहले इस दूध को पी लिया करें। दूध पीने के तुरंत बाद आपको लेटना नहीं है, सोना नहीं है, थोड़ा टहल लिया करें इस दूध को पीने के बाद। डिनर और हल्दी वाले दूध के सेवन में कुछ घंटे का फासला जरूर होना चाहिए। ये आपके लिए बहुत ज्यादा असरदार होगा। दोस्तों, आपने हल्दी दूध को पीने का सही तरीका तो जान लिया और अब आपको बता दें कि इसे बनाने का सही तरीका क्या है। अब आप कहेंगे दूध में एक चम्मच हल्दी ही तो मिलानी है और क्या, तो ऐसा नहीं है। दोस्तों, हल्दी दूध के आपको भरपूर फायदे मिल सकें इसके लिए जरूरी है कि सही मात्रा में दूध और हल्दी का सेवन किया जाए। एक गिलास दूध में सिर्फ दो चुटकी हल्दी, जी हाँ दोस्तों, एक चम्मच भर के नहीं, सिर्फ दो चुटकी हल्दी डालें। इसे ठीक तरह से मिलाने के बाद गैस पर रखें। उबाल आने के बाद गुनगुना होने तक इसको ठंडा होने दें और उसको तुरंत बाद पी लें। बिल्कुल ठंडा होने का इंतजार ना करें। ऐसा करने से आपको गैस की प्रॉब्लम हो सकती है। बहुत ज़्यादा इसको ठंडा नहीं पीना चाहिए, आपकी पेट की समस्या या गैस की समस्या हो सकती है। दोस्तों, अब आपको हम बता दें कि किस तरह से आप इसको प्रैक्टिकली बनाएंगे, वो हम आपको दिखाई देते हैं। दोस्तों, ये दूध हमने लिया है, एक कप के करीब है ये, और आप एक गिलास में दो चुटकी के हिसाब से हल्दी डालेंगे। यदि आप आधा गिलास दूध ले रहे हैं तो सिर्फ एक चुटकी ही इसमें हल्दी डालें, ठीक है। ये हमने एक कप के करीब दूध लिया है और हम इसे इसमें सिर्फ एक चुटकी हल्दी डालेंगे और इस तरह से इसको डालकर इसको अच्छे से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद आप इसको गैस पर रखेंगे और उबाल आने तक इसको गैस पर रखें और जब ये उबल जाए तो गुनगुना होने तक इसको ठंडा करें और उसके बाद इसको पी लें। दोस्तों, इस तरह से दूध बनाकर, हल्दी वाला दूध बनाकर पिएंगे तो आपको ढेर सारे और भरपूर फायदे मिलेंगे और इसकी ताकत दोगुना हो जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें मीठा मिलाना है कि नहीं मिलाना है, तो दोस्तों आपको ये दूध बिना मीठा मिलाए ही पीना है। मीठा मिलाने से प्रॉब्लम हो सकती है और गैस की समस्या हो सकती है, एसिडिटी की समस्या हो सकती है। इसलिए जब भी आप दूध पिया करें, बिना हल्दी वाला भी यदि आप दूध पिएं तो बिना चीनी, बिना मीठे के ही पीना चाहिए। दोस्तों, ये तरीका है सबसे बेस्ट और सही समय है जो हमने आज आपको बता दिया है वीडियो में। इस तरह से आप दूध पिएंगे तो ढेर सारे फायदे आपको मिलते चले जाएंगे और आप जीवन में कभी भी बीमार नहीं होंगे, हमेशा ही हेल्दी रहेंगे। तो दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। आज की वीडियो यदि आपको अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इस वीडियो को दूसरे के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।